हेलो friends, मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सिंपल चावल से पुलाव वाला चावल बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने शरबती चावल लिया है एक कटोरी। आप कोई सा भी चावल ले सकते हैं, एक दो साल पुराना चावल हो तो उससे पुलाव अच्छे बनते हैं। इसको अच्छे से धुल लें और धुलकर इसे आधे घंटे के लिए पानी में छोड़ दें। जब तक चावल फूल रहे हैं तब तक हम इनके मसाले तैयार कर लेते हैं। तो मसालों में हमें लेना है एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और दो टुकड़े मैंने दालचीनी के लिए हैं, पाँच छः लौंग और सात आठ काली मिर्च। और मैंने एक कॉटन का कपड़ा लिया है, आ, पतला वाला कपड़ा है, इसकी जगह आप छोटी रुमाल भी ले सकते हैं। अब हम इन मसालों को खलनी में डालेंगे। अब हम इन्हें दरदरा कूट लेंगे। तो देखिए मैंने इन मसालों को दरदरा कूट लिया है, इन्हें बहुत बारीक नहीं करना है। अब हम ये कॉटन का कपड़ा लेंगे और इसमें इन मसालों को डाल देंगे। अब हम इन मसालों की एक पोटली तैयार करेंगे। इसके लिए हम दोनों किनारों से कपड़े को उठाएंगे और बांध लेंगे इस तरह से। फिर उसके बाद इन चारों कोनों को पकड़कर एक बार और बांध लेंगे। तो इस तरह से हम पोटली तैयार कर लेंगे। और ये देखिए चावल अच्छे से फूल गए हैं, इसका मैंने पानी निकाल लिया है। तो चलिए देखते हैं इस सिंपल चावल से हम पुलाव कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए गैस पर एक बर्तन रखें, उसमें एक बड़ा चम्मच घी डाल दें। घी गर्म हो जाने पर हम इसमें तेज़पत्ता डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो तेज़पत्ते लिए हैं, इसे हम डाल देंगे और इसके तुरंत बाद ही हम इसमें चावल डालेंगे। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम करके इन्हें दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। चावल भूनने से होगा क्या कि अगर आपके चावल मोटे-मोटे भी हैं तो वो बनने के बाद पतले दिखते हैं। एक बार आप आजमा कर ज़रूर देखिएगा, एक चावल भूनकर और एक बिना भुने बनाकर देखिएगा पुलाव को। तो ये देखिए मैंने चावल को अच्छे से भून लिया है। भुनने के बाद ये थोड़े सफ़ेद सफ़ेद से हो जाते हैं। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो जिस कटोरी से मैंने चावल लिया था उसी कटोरी से मैं इसमें पौने दो कप पानी डालूंगी। अगर आपके चावल नए हैं तो उसमें डेढ़ कप पानी डालें। अब इन्हें चला लें जिससे किनारे के जो चावल हैं वो अच्छे से पानी में डूब जाएं। अब हम इसमें मसाले वाली पोटली डाल देंगे। पोटली डालने के बाद हम इन्हें लगातार चलाते रहेंगे जिससे मसालों का फ्लेवर चावलों में अच्छे से आ जाए। तो friends, जब कभी आपके घर में पुलाव वाला चावल ना हो और अचानक से मेहमान आ जाएं तो इस तरह से आप पुलाव वाला चावल बना सकते हैं। मेरे कहने पे एक बार इस तरह से चावल बनाकर देखिएगा, नॉर्मल चावल से भी पुलाव वाला टेस्ट और खुशबू दोनों आएगा। तो जब तक चावल में उबाल ना आ जाए तब तक हम इस पोटली को चारों तरफ घुमाते हुए चलाते रहेंगे जिससे इसका फ्लेवर चावलों में अच्छे से आ जाए। चावल में उबाल आ गया है, पोटली को मैंने बीच में कर दिया है। अब हम इसे ढक देंगे।
ढकने के बाद हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और मेरे पास इस तरह का बर्तन है तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल दे रही हूँ, जिससे इसके वेट से इसमें अच्छे से दम लग जाए। 10 मिनट तक हम इन्हें ऐसे ही पकने देंगे। अगर आपके पास इस तरह का बर्तन ना हो तो कोई प्लेट ऊपर से रख दें और उसके ऊपर कोई भारी बर्तन रख दें। 10 मिनट बाद गैस बंद कर दें और इन्हें 5 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दें। तो ये देखिए 5 मिनट बाद हमारे पुलाव बनकर तैयार हैं। अब इस चावल से आप चाहें तो jeera pulao, मटर पुलाव, वेजिटेबल पुलाव या इसे इसी तरह से छोले के साथ या किसी भी ग्रेवी वाली सब्जी के साथ खा सकते हैं। तेज पत्ते को हम किनारे कर देंगे। मसाले वाली पोटली को भी हम निकाल कर अलग कर देंगे। इस पोटली को हम फेंकेंगे नहीं, इससे मैं आगे बताऊंगी कि इसका क्या करना है। तो friends ये देखिए हमारे पुलाव कितने खिले खिले बने हैं। थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है क्योंकि मैंने इसमें मसाले वाला फ्लेवर दिया है। इस पुलाव से खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। तो मैं इसे एक प्लेट में सर्व करके दिखा रही हूँ।
तो इस पोटली वाले मसाले को हम फ्रीज में रखकर चार से पाँच बार इसका यूज कर सकते हैं और वो कैसे करेंगे ये मैं बता रही हूँ। तो मैंने यहाँ आलू चने की सब्ज़ी बनाई है। जब आप सब्ज़ी बना लें, कोई भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी हो, छोले हो, उसमें एक चुटकी ये मसाला डाल दें और डालने के बाद इसे एक बार और पका लें। जैसे उबाल आ जाए, गैस बंद करें और इस सब्ज़ी को सर्व करें। इसका टेस्ट देखिएगा, बहुत ही बढ़िया आता है।
तो friends simple chawal से भी आप पुलाव वाला चावल बना सकते हैं। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को LIKE करें, चैनल को subscribe करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।